असलाम अलेकुम दोस्तों एक और जबर्दस ट्यूटोरियल के साथ हाजर हो आज हम सीखेंगे आपका टेक्स में किस तरीके से 3D टेक्स बनाया जाता है तो सब्सक्ते पहले कमपोजीचन पे क्लिक करें निव कमपोजीचन लें कौम ही नाम रहने दें इसको ओके करने के बाद टेक्स स्लेक्ट करें और जो भी आपका नाम है यहां से इसको वाइट स्लेक्ट करें करने के बाद हम थोड़ा सा पुश्ट करेंगे थोड़ा मैटल लुक की आए इसमें पाइल में जाई है और मैटल का कोई कि आपके पास टेक्चर है आप उसको वहां पर ले लें और यहां ड्रैक कर लें पिर यहां पर इसकी सेंटर से इस बटन से यहां से इसको आल्फामे करने के बाद आप यहां से एफेक्ट पैनल में जाए यहां से कर्च करें और नीचे इस पे पिक्चर पे डालेगा और यहां से बाकी चैनल हमें चेंजके करने की को इतनी जरुषाद में उतमें कलराइज ना हमें इतनी कोई मतब उसकी जाहे लएगा यह करने के बाद आब आप यहां पर यहां से यह इसके की ऑपी ले डी करें इसको यांसे हांक टोल लें और यहां से इस उदल गया वह यह करेक्टर है इसको ब्लेक्ट करने के बाद अब इसके पर बीवेल की कुछ रख दे आई यहां से फोरें इसको थोड़ा से आइंगल को यहां ले आए ठिकने से इतनी रहने दे यहां से 90 पर करने के बाद अब यहां से इसको एट पर क्लिक करें फुरा सा राइट हो गया फिर कंट्रोल डी करें यानि न्यू कोपी लें इसका एंगल चेंज करके नीचे की तरफ गया है और इसको फुरा सा अपके बार कम कर दें ये इतना करने के बाद आप ये जब कर लिया तो इसको तमाम लायर्स को स्लेक कर लें स्लेक्ट करने के बाद लायर में जाएए प्री कंपोस के क्लिक करें और 3D टेक्स करें इसको टाइटल मजीद हम आगरें ये जब इस तरह बन जाए फिर उसके बाद आप दुबारा कंपोजिशन में जाए नीव कंपोजिशन में इसका नाम 3D टेक्स लायर कर दें सौरी यह होने के बाद प्रोजेक्ट पर क्लिक करें फिर जो पहले अगा 3D टेक्स है उसको हम ब्रैक करके यहां पर इसको ले आईए यह करने के बाद लायर में जाए न्यू में जाए यहां से अड्जस्मेंट लायर लें अड्जस्मेंट लायर लेने के बाद इसके उपर यहां से कंट्रोलर कंट्रोलर उसको यहां पर ड्रैग करने के बाद इसको यहां से इस एरो को यहां से क्लिक करें करें और इसको यह ओपन करने और यह दर से यहां से इसको से नीचे नीचे अनी जो लायर है थी टेस्ट इसको सेलेक्टर अबढ़न दबाएं और यह कमांड देख लिए अब वैल्यो प्लस ब्रैकेट जीरो जीरो पॉमा जीरो इंडेक्स स्टार है यह एट उपर जो टॉप और वाइट तो टॉप फॉर पाइट वाइट वह उसको कीबोड से शिफ्ट का बटन दबाने के बाद आप उस स्टार कुलेने और यह ब्रैकेट आपको पी के बटन जापी लिखाओको उसके साथ में दो ब्रैकेट है खुलने बंद करने का दोनों वह एट है यह अभी इस ब्रैकेट को कॉपी नहीं कर को आजाएगा पर कंट्रोल भी करें यह करने के बाद अब यह जलेवी की तरह यह जो जो बनी वी है इसको क्लिक कर इसको ड्रैक करके इसकी तार को इसके बलके कान खेंच के यहां तक बढ़े करने के बाद अब वो जो सा ब्रैकेट है अजय भाई आ रहे थे हम उप्पी जल्दी गया थे हैं अभी तई कर दो यह देखें यह ब्रेक्ट हमने बन किया और यहां से देखें यह वाला ब्रेक्ट एंड में जरूर लगाईएगा वरता है रहते हमने नहीं लगाया था इसी दिए को पौरान उसको घुस्सा आ गया त क्यूंकि सही हो चुका है यह इसका कनेक्शन इसकी साथ अजस्मेंट लायर के साथ बन चुका है इसको 3D पर क्लिक करें और इसके बाद इसकी थक्रिमत 7-8 कॉपियां ले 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 दस होगी कोई बात नहीं 10 कॉपियां ले ले अब 19-20 चली जाती है मस्तला क्या है यह कॉपि कईने लेने के बाद अब आपने करना यह है कि क्लिक करें और पिर लायर में जाईए नियू में जाए और यहाँ SAY केमरे क्लिक कर रहिंए 35 जो प्रिफ होगा तो इस पर आप चेंज भी कर सकते हैं यह कैमरा लेने के बाद यहां पर यह जो निशान है रोटेशन तूर्स्थाइब जो निशान है एक कैमरे का है अजल सब्सक्राइब और अब लेगा और्बिट कैमरा टूर्स पे इस पर जब आप क्लिक करें वासी ही चाहिए तो यह आप इसकी पॉजिशन खुछ इस तरीके दिखाने इसको लेफ्ट माउस से जब आप ड्रेक करेंगे तो इस तरह मतलब यह हमें थोड़ा सा ऐसे दिखना है दिखाना है थोड़े देर में सो जाता है ना कंप्यूटर मेरा यह करने के बाद आप और वभाड़ा कर देझे यह करने के बाद जो सबसे पहला वाला है उसको यह उसको से लेक्क करें और उसको जो ट्रक्र ए उस में तन गलर ब्लैक फिल कर देंए इसको रेड आता है तो तो इसको को यहां से ब्लैक कर दें इसी तरह टॉप वाले को भी ब्लैक कर दें तिल कर दें कि यह आगया आपके पास अब एड्जस्मेंट नायर पे क्लिक करें और यहां से तक्रीबां दो दो किया तो आपने देखा यह इस तरीके से आगया आपके पास अब इधर दी अजस्मेंट लायर पे रहने दें लायर में जाएए नियू लायर में जाए नियू पे जाए कि अरे क्या रुका के लिक कर दिया है उसका पूरा पैनल यह उड़िया है और स्लेडर पे इस लेडर कनेक्शन के तब है या नहीं यह भी बदा दिया है अजस्ट्व में यह भी यह भी झार प्याएए लायर नहीं यह भी यह भी यह भी यह भीचिस्ट्व में उड़िया है कर दिया अभी ये करने के बाद अच्छा हमने कैमरा लगता है रिमोट कर दो है ये हुआ कैमरा भी है ये हुआ क्या है कि अशें सब्सक्राइब दक्राइब खूंद है इसको दो से कम कर दो इद बाएं कीबोड जिछे करें और इसको वानपॉट पाइव कर दो भूं जारा मोटा होगे इतना सही है इतना सही है यह करने के बाद एड्जस्मेंट भी क्लिक करें लायर में जाए एंड्यूर में लाइड जाए या सॉलिट भी क्लिक करें अब यह हमारा बीजी है हमने नीचे लेके जाना है तो बिल्कुल नीचे ले जाए यह बिल्कुल चला गया तो उसके बाद फिर आप यहां पर RAM करके यहां डाल दें इसको तो इस तरह आपके पास यह बेग्राउंड आएगा अभी इसको बड़ा सा बड़ा कर रहे हैं इसको इसको बड़ा कर रहे हैं हम ने क्योंके इस पर थोड़ा सा काम क्या करना है बस हम चारे है कि न इसको थोड़ा सा 100 प्रकर करें हम चारे हैं इसको उपर से वायड हो और बीचे से बलैद को और इतने हम एंड्रेट में हम थोड़ा इसको पूना बढ़ा कर लें यहां से इसको थोड़ा सा अब यह कुछ यह काम दिखा रहे हैं तो कि हमने टेक्स आलरडी सारा बना हुए इसको बार या भी इसी पेगाम करेंगे तो यह करने के बाद अब इसको यहां से कॉलेक्स कर दें कॉलेक्स करने के बाद आप थोड़ी सी इसमें चाते हैं ब्रैटनिस आजाए और इसको थोड़ा सा फिरूपर करना पड़ेंगा अब हम नीची आले पे सबसे पहले फिल करते हैं फास्व यू आउप यहां फास्व आले पे करें तो यह देखें फड़ा था पीछे से अभी आप इस तरीके देखें आप पूरा सा यह इसे ब्रॉप शेड़ो वगणा आजाएं आजएं आफ यह हुआ है अब यह हैं तो यह देखें जैसा आपको सुट करता है अ तो अब अब यह दिखा कर लेंख लेंगे यहां पर आप एक और प्लग-इन है उसका नाम है ग्लू ग्लू सर्च करें इसको अड्जस्मेंट लाइर के उपर डाल लेंगे अड्जस्मेंट लाइर पर जब डालेंगे तो कोई लाइट थी जो मेरे जहन से निगल गई अब यह नहीं आ रही है मुझे बहुत सक्त क्या कर लेंगे बारहल यह 3D टेक्स बनाना आपको बताना था इसमें आप कोई भी चीज़ को यह प्लग-इन एड्ड कर लें इसमें और इस 3D टेक्स का जो सबसे आसान तरीका यही मुझे लगा तो इसमें मजी चीज़ें भी आड़ कर सकते हैं मुझे प्लग-इस इस पर डाल लाल की जैसे मैं चेक कर रहा था आप भी चेक कर लें तो ना जैसे आप अच्छा लगे अपको यह चैंज कर सकते हैं बीच में बस यह किस तरह लूप रखी कर के अ थोड़ा सा लगे के ना यह थोड़ी से ना मैटल आप पार को यह थोड़ी को यह झाए भी चु़ तो यह थोड़ी को यह झाए वगे को यह चार अए़।